नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Ank coaching classes में। दोस्तों आज इस वीडियो में महादेवी वर्मा जी का जीवन परिचय, जो कि परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण है, इसको आज हम अध्ययन करेंगे। दोस्तों हम आपको बता दें, कई बार ऐसा होता है किसी लेखक या कवि का जीवन परिचय हम लिखते तो हैं लेकिन नंबर कट जाता है। तो दोस्तों उसका कारण होता है कि जब हम किसी कवि या लेखक का परिचय लिखते हैं तो हमारे वर्ड सही एवं सटीक नहीं होते हैं, जिसके कारण से नंबर कट जाते हैं। तो दोस्तों हम आपको बता दें कि आज इस वीडियो में महादेवी वर्मा जी का जीवन परिचय लिखेंगे, सही एवं सटीक वर्डों में लिखेंगे, जिससे कि पूरे के पूरे नंबर आपको मिल सकेंगे। तो दोस्तों अगर चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि ऐसे ही लेटेस्ट वीडियो मैं लेकर आता रहूँगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। तो दोस्तों क्वेश्चन है, देख लीजिए, महादेवी वर्मा का जीवन परिचय, यानी महादेवी वर्मा का जीवन परिचय निम्न बिंदुओं के आधार पर दीजिए। देख लीजिए, दो रचनाएं लिखना है, फिर भाव पक्ष और कला पक्ष लिखना है, इसके बाद साहित्य में स्थान लिखना है। तो दोस्तों देख लीजिए, सबसे पहले हमें दो रचनाएं, फिर इसके बाद भाव पक्ष और कला पक्ष और साहित्य में स्थान। तो सबसे पहले हम देखते हैं दो रचनाएं। दोस्तों महादेवी वर्मा जी की दो रचनाएं निहार, नीरजा, जो कि इंपॉर्टेंट रचनाएं हैं। देख लीजिए, दो रचनाएं निहार और नीरजा, इसको आपको अच्छे से याद कर लेना, एक बार और रिपीट कर लीजिए, निहार, दूसरा है नीरजा। इसके बाद देखेंगे भाव पक्ष और कला पक्ष। दोस्तों यहाँ पे देख लीजिए भाव पक्ष लिखेंगे, इसके बाद कला पक्ष, महादेवी वर्मा जी का जीवन परिचय देख लीजिए। भाव पक्ष और कला पक्ष में लिखेंगे छायावादी कवियों की, यहाँ से देख लीजिए, छायावादी कवियों की बृहत चतुष्टयी विदुषी कवित्री की रचनाओं में राष्ट्रीय जागरण मानवीय संवेदना के साथ ही साथ शत प्रतिशत भारतीय परंपरा की अनुगामिनी रही। गद्य पद्य की रचनाएं रस, छंद, अलंकारों से युक्त है। इनकी भाषा संस्कृतनिष्ठ खड़ी बोली है। इस तरह आपको भाव पक्ष और कला पक्ष में लिखना है। दोस्तों एक बार रिपीट कर लीजिए ताकि याद हो जाए। तो देख लीजिए यहाँ पे लिखना है भाव पक्ष और यहाँ पे लिखना है दोस्तों कला पक्ष। इसके बाद देख लीजिए उसमें लिखेंगे, हेडिंग डालेंगे, फिर लिखेंगे छायावादी कवियों की। इसके आगे लिखेंगे दोस्तों छायावादी कवियों की बृहत चतुष्टयी विदुषी कवित्री, यानी कि बृहत चतुष्टयी विदुषी कवित्री की रचनाओं में राष्ट्रीय जागरण का मानवीय संवेदना के साथ ही साथ शत प्रतिशत भारतीय परंपरा की, यानी कि शत प्रतिशत भारतीय परंपरा की अनुगामिनी रही। गद्य पद्य की रचनाएं, यानी गद्य तथा पद्य की रचनाएं रस, छंद, अलंकारों से युक्त है। इनकी भाषा संस्कृतनिष्ठ, यानी जो इनकी भाषा देख लीजिए संस्कृतनिष्ठ खड़ी बोली है। इस तरह से आपको लिखना है भाव पक्ष और कला पक्ष में। तो दोस्तों इसके साथ साथ हमें भाव पक्ष, कला पक्ष के बाद साहित्य में स्थान भी बताना है। तो आगे देख लीजिए साहित्य में स्थान।
दोस्तों यहाँ पे साहित्य में स्थान हेडिंग डालेंगे और इनमें लिखेंगे इनका काव्य उच्च कोटि, यानी इनका काव्य उच्च कोटि का है। हिंदी गीतों की मधुरतम कवित्री के रूप में इनको अद्वितीय स्थान प्राप्त है। इनका हिंदी कविता में विशिष्ट स्थान है। इस तरह हमें साहित्य में स्थान लिखना है। बहुत ही सरल है दोस्तों, आप दो बार पढ़ेंगे याद हो जाएगा। एक बार फिर से रिपीट करते हैं, देख लीजिए यहाँ से साहित्य में स्थान, इनका काव्य उच्च कोटि का है। हिंदी गीतों की मधुरतम कवित्री के रूप में इनको अद्वितीय स्थान प्राप्त हुआ। यहाँ पे देख लीजिए अद्वितीय स्थान प्राप्त है, इनका हिंदी कविता में विशिष्ट स्थान है। इस तरह से महादेवी वर्मा जी का जीवन परिचय कंप्लीट हो जाता है। दोस्तों परीक्षा की दृष्टि से जितने भी महत्वपूर्ण कवि एवं लेखक हैं उनका जीवन परिचय मैं वीडियो में यूट्यूब चैनल में अपलोड कर दिया हूं। अगर चैनल को आप सब्सक्राइब नहीं किए तो अंक कोचिंग क्लासेस को सब्सक्राइब कर लीजिए। प्लेलिस्ट में आपको सभी इंपॉर्टेंट कवि के जीवन परिचय मिल जाएंगे। तो दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में जल्दी मिलेंगे। चैनल में नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। वीडियो को प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो में जल्दी मिलेंगे। जय हिंद, वंदे मातरम।